हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इनफोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। पिछले महीने एक विदेशी संस्था हिंडनबर्ग के द्वारा अडानी ग्रुप पर कुछ आरोप लगाए गए। उन्होंने एक रिपोर्ट प्रकाशित की जिसके चलते पूरे शेयर मार्केट के अंतर्गत एक भूचाल सा आ गया। अडानी के शेयर जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड थे उनमें बहुत तेजी से गिरावट आई और इसके चलते इससे जुड़ी हुई बहुत सारी खबरों को हमने सुना और जाना। हालांकि ये आरोप अपने आप में क्या है क्या नहीं है, ये एक अलग मुद्दा है, इसको हमने अलग अलग टॉपिक्स में डिवाइड करके अलग अलग सेशंस में कवर किया है। इसके अलावा आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे कि इस पूरे व्यवहार का, इस पूरी घटना का शेयर मार्केट पर किस तरह से इम्पैक्ट पड़ता है और सबसे जरूरी बात कि भारत के अंतर्गत जो शेयर मार्केट है उसको कौन रेगुलेट करता है, क्या-क्या इससे जुड़े हुए नियम हैं, किस तरह से नियमों को हमें देखना चाहिए, कौन-कौन से कानून हैं और प्रमुख रूप से रेगुलेशन से जुड़ी हुई कौन सी संस्था है जिसके अंतर्गत निवेशकों को होने वाले नुकसान को रोका जा सकता है। तो हमारे सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यह विषय, हमें जानना चाहिए। तो आज के सेशन में हम ये जानेंगे कि कौन-कौन से इससे जुड़े हुए प्रावधान ऐसे हैं जो नियामक रूप से इस पूरे मैटर को देखते हैं, इससे जुड़ी हुई नियमावलियां तय करते हैं और ट्रेडिंग से हट करके पूरी चीज़ों को समझेंगे। जो न्यूज़ है वो है how is the stock market regulated in India, कैसे इसको रेगुलेट या विनियमित किया जाता है। चर्चा में क्यों है थोड़ी सी और बात कर लेंगे। बाजार को नियंत्रित करने वाले कौन-कौन से कानून हैं, कौन-कौन सा कौन सा बाजार, प्रतिभूति बाजार। सेबी एक संस्था का नाम आता है, सेबी के बारे में जानना बहुत जरूरी है क्योंकि यह संस्था इस पूरी प्रक्रिया से बहुत महत्वपूर्ण रूप से जुड़ी है और प्रमुख निकाय के रूप में कार्य करती है। इसके क्या अधिकार हैं। इसके अलावा निवेशक बाजार से जो फंड जुटाने हैं, जुटाते हैं उससे जुड़े हुए किस तरह के निर्देश जारी किए गए हैं। अगर अडानी ग्रुप की ही बात करें तो उन्होंने जो बाजार से फंड जुटाए थे उससे निवेशकों को किस तरह के नुकसान हो रहे हैं, और अगर अडानी ग्रुप का जो एक बड़ा शेयर वैल्यू था जो बाजार से कम हो गया, उससे अडानी ग्रुप के अलावा किसे किसे नुकसान हुआ। स्टॉक एक्सचेंज कैसे कार्य कर रहा है, धोखाधड़ी के खिलाफ सुरक्षा के क्या उपाय हैं अगर कोई भी धोखाधड़ी हमें देखने को मिलती है, और एक सवाल जो कि प्रीलिम्स के लेवल पर आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, तो जीएस पेपर टू और थ्री, कॉर्पोरेट गवर्नेंस और वित्तीय संस्थाएं, इन दोनों से ही यह विषय विषय जुड़ जाएगा। अब चर्चा में क्यों है, क्योंकि हिंडनबर्ग रिसर्च इन्होंने अडानी ग्रुप पर धोखाधड़ी से जुड़े हुए शेयर बाजार में हेरफेर और लेखा धोखाधड़ी से जुड़े हुए कुछ आरोप लगाए थे। इससे जुड़ी हुई एक लंबी सी रिपोर्ट प्रकाशित की थी, जिसके बाद अडानी ग्रुप के शेयर में ठीक-ठाक गिरावट आई थी और निवेशकों को इससे लाखों करोड़ का नुकसान हुआ था। इस बात को ध्यान से समझिएगा कि एक ग्रुप है जो शेयर मार्केट में लिस्टेड है, बहुत बड़ी कंपनी है, अलग-अलग सेक्टर्स में कार्य करता है, उस पर अगर किसी तरह के आरोप लगाए जाते हैं तो उसके जो शेयर्स हैं, जो निवेशक हैं जिन्होंने इस कंपनी में निवेश किया है, उनके जो विश्वास है, विश्वास में गिरावट आ जाती है। अगर आपसे कोई सवाल पूछे कि भाई इनके शेयर अगर लिस्टेड थे और कोई कंपनी इनके खिलाफ किसी तरह की कोई रिपोर्ट प्रकाशित करती है तो क्यों ऐसा हुआ, मतलब उनके शेयर में गिरावट क्यों आ गई? तो इसको समझिए कि शेयर मार्केट बहुत सारी चीज़ों से मिलकर के कार्य करता है, बहुत सारी संभावनाओं पर टिका होता है। कोई भी व्यक्ति अगर किसी शेयर में निवेश करने जाता है तो वह यह अनुमान लगा करके चलता है, या फिर किसी व्यक्ति के स्तर पर या किसी संस्था के स्तर पर वो कई सारी चीज़ों को मार्केट में एनालाइज करते हैं कि आज के समय इस कंपनी की कितनी कैप है, कितनी मार्केट वैल्यू है, इन इनके जो आने वाले समय में लिए जाने वाले कदम है या फिर इनके आने वाले समय में जो निवेश है कहाँ कहाँ ये करने जा रहे हैं, उसमें प्रॉफिट की कितनी संभावना है, वर्तमान में इनके प्रॉफिट की कितनी संभावना है, उसके हिसाब से ही लोग निवेश करते हैं। अगर ऐसी कोई भी खबर आती है तो ऐसी खबर आने का मतलब ही है कि उस कंपनी के लिए उसका जो भविष्य है वो अब निवेशकों के लिए अच्छा नहीं दिख रहा, या फिर आने वाले समय में उसकी संभावना कम होने जा रही है। ये एक बड़ा डर होता है जिसकी वजह से शेयर्स में तेजी से बिकवाली शुरू हो जाती है या फिर शेयर बेचने की प्रक्रिया तेज हो जाती है, जिसके चलते शेयर की वैल्यू, मार्केट वैल्यू बहुत तेजी से कम होने लग जाती है। और ये एक उदाहरण है इसका कि शेयरों में गिरावट कैसे आई, लोगों का बड़ा नुकसान हुआ क्योंकि कई सारे लोगों ने जिन शेयर्स को महंगे में खरीदा था उन्होंने उसको सस्ते में बेचना शुरू कर दिया। एक एग्जाम्पल है। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरी प्रक्रिया को जब देखा तो 10 फरवरी को उन्होंने सेबी और सरकार से निवेशकों को शेयर बाजार की अस्थिरता से बचाने के लिए मौजूदा जो नियामक ढांचा है उसका निर्माण करने की बात कही है और उन नियमों को देखे जाने की बात कही है जिससे लोगों को इस अस्थिरता से बचाया जा सके कि तो एक इतना बड़ा मार्केट है, उसमें जैसे ही नुकसान होगा तो देश के अंतर्गत जो लोग शामिल हैं उनको भी उससे काफी ज्यादा नुकसान होगा। अब प्रतिभूति बाजार को नियंत्रित करने वाले कौन-कौन से कानून भारत में मौजूद हैं इसको देखें। बेसिकली चार प्रमुख कानून हैं जिसके अंतर्गत जो सिक्योरिटी मार्केट है वो कंट्रोल किया जाता है, एक तरह से रेगुलेट किया जाता है। पहला तो आपको दिखाई देगा भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम, जिसके अंतर्गत सेबी का गठन किया गया है। Securities exchange board of India उन्नीस सौ बानवे का यह कानून है। Companies Act 2013, प्रतिभूति अनुबंध विनियमन अधिनियम 1956 यानी securities and contract regulation act इसको बोलते हैं, SCRA। आगे कुछ जगहों पर जिक्र होगा तो समझ जाएगा इसकी बात कर रहे हैं। इसके अलावा Depositories Act 1996। तो आपको इन कानूनों के अंतर्गत ये भी समझ में आएगा कि कुछ कानून 1956 के हैं, कुछ उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ छियानवे, 2013, हालांकि कुछ कानून अपडेटेड भी है। तो इससे पूंजी बाजार का विकास।
भी इनसे हमें पता चलता है किस तरह से डेवलप होता गया है। और आज के समय फिर हम सभी चीज़ों को देखते हैं। अब सेबी के बारे में जानना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये आज का की पॉइंट में, यानी सेबी से जुड़े हुए जो कार्य हैं बहुत महत्वपूर्ण होंगे। तो सेबी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, इसकी स्थापना भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, जिसका हमने पीछे जिक्र किया, पहला वाला, इसके अंतर्गत की गई है। इसके प्रमुख कार्यों में अगर आप देखेंगे तो प्रतिभूतियों में निवेश करने वाले जो निवेशक हैं उनके हितों का संरक्षण करना, प्रतिभूति बाजार यानी सिक्योरिटीज मार्केट के विकास का उन्नयन करना तथा उसे रेगुलेट करना और उससे संबंधित या उससे जुड़े हुए विषयों का प्रावधान करना। तो ये मोटा काम इसका है। तो शुरुआत से अगर हम इसे जोड़ दें तो हमें पता चल जाएगा कि शेयर मार्केट के अंतर्गत जो भी उतार चढ़ाव हो रहे हैं उसका रेगुलेशन बेसिकली सेबी के पास है। अब सेबी का अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो इसमें वर्तमान समय में एक अध्यक्ष और चार पूर्णकालिक सदस्य मौजूद हैं। सेबी के अध्यक्ष हैं सुश्री माधवी पुरी बुच। उसके अलावा चार पूर्णकालिक सदस्य हैं श्री एस के मोहंती, श्री अनंत बरुआ, श्री अश्विनी भाटिया और श्री अनंत नारायण गोपाल कृष्णन। बहरहाल किसी भी परीक्षा में, किसी राज्य की परीक्षा में हो सकता है पूछ लिया जाए, बाकी एक बेसिक जानकारी के लिए आवश्यक है। सेबी के पास क्या-क्या अधिकार दिए गए हैं, यहाँ से शुरू करें बात को। तो सेबी अधिनियम सेबी को निवेशकों के हितों की रक्षा, रेगुलेशन, पूंजी यानी कोई कैपिटल या फिर सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ जो मार्केट है उसको डेवलप करने के अधिकार देता है। इसके अलावा stock brokers, merchant banker, portfolio प्रबंधक जैसे जो बिचौलिए हैं उनके पंजीकृत करना, उनकी पात्रता के मानदंडों को देखना, गतिविधियों को देखना, उससे जुड़ी हुई शर्तों का और उनका निरीक्षण करते रहना सेबी का काम है। अब ये जो नाम आए हैं जैसे स्टॉक ब्रोकर्स, मर्चेंट बैंकर्स, ये सभी क्या है? स्टॉक ब्रोकर्स बेसिकली इसका ये काम है जो शेयर्स से जुड़ी हुई सेवाएं आम लोगों को देते हैं। दूसरा मर्चेंट बैंकर्स जो किसी व्यक्ति के लिए जो शेयर्स हैं उनके बारे में जानकारी जुटा सकते हैं, और इसी तरह पोर्टफोलियो प्रबंधक भी कुछ ऐसे ही कामों से जुड़े होते हैं जो कि किसी व्यक्ति को या किसी संस्था को किन शेयर्स में निवेश किया जाना है, कौन से शेयर बेहतर आपको रिस्पॉन्स दे सकते हैं या रिजल्ट दे सकते हैं, उसके बारे में जानकारी देते हैं, यानी इससे जुड़ी हुई सुविधा देते हैं। इसीलिए इनको एक तरह से बिचौलिया कहा जाता है, जो मध्यस्थता करते हैं या मध्यस्थ के रूप में कार्य करते हैं। तो इनसे जुड़े हुए जो पंजीकरण है उनको देखना, पंजीकरण रद्द करना, और अगर कोई गतिविधि गलत पाई जाती है तो वहां पर मौद्रिक दंड लगाना भी सेबी के अधिकार क्षेत्र में आता है। इसके अलावा स्टॉक एक्सचेंज जो भी है उनको आइडेंटिफाई करना या उनको अमान्य करने का अधिकार भी सेबी का है। इससे जुड़े हुए जो भी कामकाज हैं, उससे जुड़े हुए जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनको भी सेबी डिसाइड करेगा। स्टॉक एक्सचेंज पर जो व्यापार होगा, समाशोधन और निपटान का भी रेगुलेशन सेबी के पास है। बेसिकली बहुत सारी ताकत है सेबी के पास। इसके अलावा हमने एक और अधिनियम देखा, Depositories Act. उसके अंतर्गत जो भी इलेक्ट्रॉनिक रूप में हम प्रतिभूतियों को रखते हैं जो अभौतिक हैं, उनकी अवधारणा को भी यहाँ से वैधता प्रदान की गई है इस कानून के जरिए, ताकि जो भी आज के समय हम पीडीएफ फॉर्म में या फिर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में डेटा को रखते हैं वो वैलिड कैसे है, वो इसके थ्रू है। लगभग सभी सूचीबद्ध प्रतिभूतियां आज के टाइम पे अभौतिक या डिजिटल फॉर्म में ही रखी गई हैं और डिपॉजिटरी और प्रतिभागियों के कामकाज को भी रेगुलेट करने का अधिकार है, मौद्रिक दंड लगाने का अधिकार है। इससे जुड़े जो भी कानून के अंतर्गत अधिकार हैं वो सेबी के पास है। इसके अलावा अगर हम देखें कि सेबी के पास बाजार की अस्थिरता को रोकने से जुड़े कौन-कौन से अधिकार हैं, जैसे आज के समय बाजार बहुत अस्थिर हो रहा है, उसमें अडानी ग्रुप हो सकता है या कुछ और ग्रुप भी हो सकते हैं जिनकी वजह से ऐसा हो रहा है, तो सेबी वहां पर क्या कर सकता है। बेसिकली सेबी सामान्य तौर पर ऐसे हस्तक्षेप नहीं करता है, लेकिन अगर बहुत आवश्यकता पड़ ही जाए तो सेबी स्टॉक एक्सचेंजों पर व्यापार और निपटान को रेगुलेट करने वाले निर्देश जारी कर सकता है। ऐसे लोगों को जो इस कार्यों से जुड़े हैं, ऐसे लोगों को निर्देश जारी कर सकता है। इसके अलावा स्टॉक एक्सचेंजों को व्यापार पूरी तरह से या चुनिंदा रूप से बंद करने का भी निर्देश दे सकता है कि मार्केट में अगर अस्थिरता है तो किस तरह से बाजार को रोक दिया जाए या कुछ कंपनीज के जो कार्य हैं उनको रोक दिया जाए स्टॉक मार्केट से। संस्थाओं को, व्यक्तियों को प्रतिभूति की खरीद, बिक्री या बाजार से धन जुटाने पर भी रोक लगा सकता है। इसके अलावा बिचौलियों, जिसकी हमने पीछे ब्रोकर्स के रूप में बात की, या सूचीबद्ध कंपनियों से जुड़े होने पर भी संस्थाओं और व्यक्तियों को रोक लगा सकता है। यानी ये अधिकार भी सेबी के पास है। अब कुछ अधिकार सेबी के पास इस कानून के तहत आते हैं, कुछ अधिकार कंपनी एक्ट के अंतर्गत भी आते हैं। जो कंपनी एक्ट लाया गया है भारत में, निगमित या पंजीकृत कंपनियों के रेगुलेशन से जुड़ा है 2013 का कानून। अब सेबी को कंपनी एक्ट के अंतर्गत कुछ प्रावधानों को लागू करने का अधिकार दिया गया है, जैसे कंपनियों को पूंजी जुटाने से जुड़े हुए जो रेगुलेशन है, कॉरपोरेट प्रशासन से जुड़े हुए जो मानदंड हैं, उसके जो बोर्ड से जुड़ा हुआ स्ट्रक्चर है, और निरीक्षण प्रबंधन और निवेशकों की शिकायतों से जुड़े हुए जो प्रावधान है वो भी सेबी के पास आते हैं। यानी सेबी इस तरह के प्रावधानों को भी रेगुलेट करता है। इसके अलावा धन जुटाने से जुड़े हुए जो रेगुलेशन है उसमें शामिल है इसी तरह का प्रकटीकरण और निवेशक संरक्षण दिशा निर्देश, यानी कि क्या बातें सामने आएंगी, निवेशकों के लिए संरक्षण कैसे किया जा सकेगा। एक और निवेश योजना है CIS के नाम से, सामूहिक निवेश योजना। तो ऐसे निवेशक या ऐसी योजनाएं जो अपंजीकृत CIS योजनाओं को चलाते हैं उनके खिलाफ भी दंडनीय कार्रवाई सेबी कर सकता है। इसके अलावा भारत में स्टॉक एक्सचेंजों और कमोडिटी एक्सचेंजों को मान्यता देने और रेगुलेट करने का अधिकार भी सेबी के पास है, हमने पहले देखा ही। और पहले ये अधिकार केंद्र सरकार के पास था, फिर ये सेबी के पास आ चुका है जब सेबी का जब से गठन किया गया है। इसके अलावा जो प्रतिभूति शब्द की हम बात करते हैं वो भी SCRA एक्ट के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। इसके अलावा सेबी ने जो नियम बनाए हैं वो प्रतिभूतियों के सूचीकरण, प्रबंधन और स्टॉक एक्सचेंजों के कामकाज से संबंधित है। अब आपको ये पूरा विषय थोड़ा सा जटिल जरूर लग सकता है कि सर इतनी देर से टेक्निकल शब्द ही आते जा रहे हैं, प्रतिभूतियां ये सब, तो ये मान करके चल रहे हैं कि कोई न्यूज़ का एनालिसिस हम कैसे कर पाएंगे, क्योंकि इससे जुड़े हुए जो टर्म्स हैं इस सेक्शन के अंतर्गत जितने आ रहे हैं उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। लेकिन आपने अगर अपना बेसिक कंप्लीट नहीं किया होगा तब आपको थोड़ी सी दिक्कत यहाँ पर हो सकती है, क्योंकि शेयर मार्केट अपने आप में बहुत आसान टर्मिनोलॉजी टर्मिनोलॉजी को लेकर के नहीं चलता। कठिन चीजें लग सकती हैं लेकिन होती आसान है। बेसिकली ऐसे लोग जिन्होंने कभी भी स्टॉक मार्केट में कोई भी स्टॉक या शेयर नहीं खरीदा है उनके लिए थोड़ा सा जटिल लगेगा, लेकिन बहरहाल जो चीज़ें हैं, जो नियम हैं, उनको आप समझ सकते हैं और सीख सकते हैं, उस संस्था के बारे में जान सकते हैं जो इससे जुड़ी हुई है, क्योंकि बहुत टेक्निकल सवाल वैसे भी नहीं पूछा जाएगा, बहुत सामान्य से सवाल पूछे जाते हैं जिसमें आपको बेसिक जानकारी होनी जरूरी है। तो धोखाधड़ी के खिलाफ सुरक्षा के क्या-क्या उपाय हैं? पहली बात समझिए कि धोखाधड़ी अपने आप में या फ्रॉड बहुत खराब चीज़ है इस प्रक्रिया को लेकर के, क्योंकि इससे रेगुलेशन कमजोर होता है। दो तरह के इसमें रूपों की बात की गई है धोखाधड़ी से संबंधित। पहला बाजार में हेरफेर, दूसरा इनसाइडर ट्रेडिंग। तो बाजार में हेरफेर मैनिपुलेशन की बात आती है, दूसरा जो इनसाइडर ट्रेडिंग है इसका मतलब क्या है कि एक तरह से कंपनी से जुड़ा हुआ व्यक्ति जिससे जुड़े हुए शेयर हैं वो इसके अंदर की जानकारी का गलत रूप से इस्तेमाल भी कर सकता है, उसको कुछ ऐसी जानकारी भी हो सकती है जो उस कंपनी के शेयर में निवेश करने वाले लोगों को नहीं है। तो कई बार इनसाइडर ट्रेडिंग वैध भी होती है, कई बार अवैध भी होती है। तो सेबी ने उन्नीस सौ पचानवे में इससे जुड़े हुए धोखाधड़ी और अनुसूचित व्यापार व्यवहार से जुड़े हुए कुछ विनियम लागू किए थे। आगे चल करके इसको और विस्तार देने के लिए इन विनियमों का वो निषेध लेकर के आए थे। इसी तरह उन्नीस सौ बानवे में इनसाइडर ट्रेडिंग को निषेध किया गया था, लेकिन उसके बाद आगे चल करके 2000 के आसपास इससे जुड़े हुए जो विनियम है, विनियमों का निषेध लेकर के आए। सीधी बात ये समझ लीजिए कि रेगुलेशंस जो पहले लाए थे उन्होंने फिर उसको और विस्तार देने के लिए कि इनसाइडर ट्रेडिंग अपने आप में पूरी तरह से गैरकानूनी ना हो जाए, कुछ चीज़ों को लेकर के, कुछ तरीकों को लेकर के छूट दी गई थी, जिसके चलते इसको फिर बाद में निषेध लाया गया। तो धोखाधड़ी के तरीकों को भी इसमें परिभाषित अब किया गया है कि किस तरह के कार्यों को धोखाधड़ी में शामिल किया जाएगा। बहरहाल इनसाइडर ट्रेडिंग को कई लोग अच्छा नहीं मानते हैं क्योंकि इससे निवेशकों को नुकसान हो जाता है कई बार, क्योंकि उनको अंदर की बातें नहीं मालूम होती। इसके अलावा गलत तरीके से अर्जित लाभ की निकासी सहित दंड के प्रावधान भी किए गए हैं। जो भी रूल्स हैं अगर उनका उल्लंघन होता है तो उससे जुड़े हुए दंड के प्रावधान हैं। और इन नियमों का अगर उल्लंघन करते हैं तो धन शोधन निवारण अधिनियम, जिसे हम मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत जानते हैं इस नाम से, इसके तहत फिर कार्रवाई होती है।
सेबी को सिविल कोर्ट की भी शक्तियां प्राप्त हैं। किसी प्रश्न में ऐसा पूछा जा सकता है कि सेबी को सिविल कोर्ट की शक्तियां दी गई हैं या नहीं दी गई हैं, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे किसी व्यक्ति को बुलाना, दस्तावेज या फिर जो अभिलेख है उनको जब्त करना, बैंक खाते हैं, संपत्ति को कुर्क करना और उसकी जांच करना। जैसे कि कुछ अगर हम कंपनियों के उदाहरण देखें तो सत्यम, सहारा इंडिया, इसके अलावा कुछ लोग जैसे केतन पारेख और विजय माल्या के खिलाफ भी सेबी ने इन्हीं नियमों के अंतर्गत कार्रवाई की थी और फिर उनकी संपत्तियों को जब्त किया था। इसके अलावा अगर सेबी और स्टॉक एक्सचेंजों के आदेश आ चुके हैं, उसके खिलाफ कोई व्यक्ति कार्रवाई करना चाहता है तो इससे जुड़ा हुआ एक ट्रिब्यूनल है जिसे प्रतिभूति अपीलीय न्यायाधिकरण कहते हैं, वहां पर अपील की जा सकती है जो कि तीन सदस्यीय है। इसके अलावा अगर इसके बाद भी कोई व्यक्ति और ऊपर अपील करना चाहे तो फिर सीधा सुप्रीम कोर्ट में अपील की जा सकती है इसके नियमों के या इसके आदेशों के खिलाफ। तो ये एक पूरी स्ट्रक्चरल जानकारी है इससे जुड़े हुए नियमों की, इससे जुड़े हुए कानूनों की। इसके अलावा शेयर मार्केट से जुड़ी हुई जानकारी अलग हो सकती है, ट्रेडिंग से जुड़ी हुई जानकारी अलग हो सकती है, और हिंडनबर्ग और अडानी ग्रुप का जो मामला है वो अपने आप में एक अलग प्रक्रिया को संचालित कर सकता है या उससे जुड़ा हुआ एक अलग सेशन हम लेकर के आ सकते हैं। तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपको इससे जुड़ी हुई जो टर्मिनोलॉजी हमने यहाँ डिस्कस की है उसमें अगर कुछ और जानना हो या कोई बात समझ में ना आई हो तो उस बात को आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अब देखें आज का प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में स्टॉक एक्सचेंजों और कमोडिटी एक्सचेंजों को मान्यता देने का अधिकार प्रतिभूति और एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया को दिया गया है। दूसरा कथन कहता है कि निक्षेपागार अधिनियम यानी Depositories Act वर्ष 1996 का कानून है जो प्रतिभूति बाजार नियंत्रण से संबंधित है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है, कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आप इस विषय से जुड़ी हुई कोई और जानकारी चाहते हैं तो वो भी लिख दीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में, पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, शुक्रिया।